नमस्कार, Reena's food Corner में आपका स्वागत है। आज Veg Hot Dog बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने तीन आलू, एक गाजर और एक बीटरूट लिया है। सभी को छील लिया है। अब इसे कुकर में उबालेंगे। आलू को बीच से कट कर लें, गाजर को दो टुकड़े में कर लें और बीटरूट को भी कट करके आधा कप पानी डाल करके इसे उबाल लें। एक बाउल में स्वाद अनुसार मिर्च कटा हुआ लें, लंबा कटा हुआ प्याज डाल दें, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच चीनी, एक से डेढ़ table spoon apple cider vinegar. इसमें पानी इतना डालें जिससे कि प्याज डूब जाए, लगभग आधा कप। मिलाकर इसे ढक दें और 20 मिनट के लिए इसे फ्रिज में रखें। पैन में डेढ़ टेबल स्पून ऑलिव ऑयल लें, एक चम्मच कटा हुआ अदरक, तदनुसार मिर्च, एक चम्मच लहसुन का पाउडर। लो फ्लेम में इसे थोड़ा भूनें। अब इसमें टू थर्ड कप बारीक कटा हुआ गोभी डाल दें। गोभी को एक मिनट के लिए भूनें। उसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें। इसे चला लें। स्वादानुसार इसमें नमक डाल दें। बारीक कटा हुआ इसमें शिमला मिर्च डाल दें। अपने मनपसंद की कोई भी सब्जी इसमें डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें सोया चंक्स भी डाल सकते हैं। सब्जी भून जाए तो उसमें मैश किया हुआ आलू, गाजर और बीटरूट मिला दें। डिशेस बनाने के लिए आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं। इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल दें, स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर, फ्रेश कटा हुआ धनिया इसमें डाल दें। सबको मिला दें और ठंडा होने के लिए रख दें। ठंडा होने पर एक बड़ा सा पार्ट लें, उसको सिलिंड्रिकल शेप दें। ऐसे ही करके सारे बना लें। उसी पैन में एक डालें और उसको लंबा करें। ऐसे ही सारे बना लें। थोड़ा सा तेल डाल करके इसे सेक लें। इसे सेकने के लिए पैन को हिलाए डुलाएं और अच्छी तरह से सीख जाता है। ऐसे ही सारे सेक लें। हॉट डॉग बन को बीच से कट करें। गरम पैन में इसे ढक करके रखें, जिससे आसानी से इसका स्टफिंग किया जा सकता है। सबसे पहले मायोनीज़ लगाएं। अब इसमें प्याज लगा दें। अब इसमें सिलिंड्रिकल आलू स्टफिंग डाल दें।
अब ड्रेसिंग सॉस से गार्निश करें। इसकी जगह पे आप टोमेटो सॉस ले सकते हैं। Mustard sauce को मैंने दूध के पैकेट में डाला है और उससे जिग जैग फ़ैशन में लगा लें। स्वादानुसार चीज़ इस पर ग्रेट कर लें। अब सेकेंड मेथड से हॉट डॉग की स्टफिंग करते हैं। मायो लगा देंगे, इस पर प्याज लगा देंगे। बिना सिका हुआ स्टफिंग लेंगे और इसको दबा दबा करके गैप में भर देंगे। उसके ऊपर प्याज लगा दें। ड्रेसिंग सॉस इस पर जिग जैग फ़ैशन में लगा दें। फिर Mustard sauce लगा दें। चीज़ ग्रेट कर लें स्वाद अनुसार। इस तरह से Veg Hot Dog बना लें। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें।